एक गजब और अजब तस्वीर MP के सहडोर जिले की है सहडोर में सिच्छा के मंदिरों का नजारा देखकर आप कहने को मजबूर हो जाएंगे कि यदि ऐसे पढ़ेगा इंडिया तो कैसे बढ़ेगा इंडिया MP के सहडोर में सिच्छा के दाबों की पोल खोलती एक नई तस्वीर सामने आई है जो सिच्छा युवाग को कटगरे में खड़ा कर दिया है जिले के अंतिमचोर ब्योहारी जनपत सिच्छा केंदर अंतरगत एक स्कूल में कई बड़ी लापरवाही देखने को मिली जहां सिच्छा कुरसी पर बैटकर नन्हे नन्हे बच्चों से जारू लगवा रहे हैं इतना ही नहीं जिस क्लास में बच्चे परते हैं उसे सिच्छक ने अपना गैराज बना रखा है जहां बच्चे बैटकर परते हैं वहां सिच्छक बाई खड़ी कर रहे हैं इतना ही नहीं इसकूल में सिच्छक की आने का कोई समय निर्धारित ही नहीं है इसका नतीजा है कि विद्याले में प्रार्फनाद ही नहीं होती है इस्कूल के ऐसे हालाद देखकर हर कोई यही कहेगा कि अगर ऐसे पढ़ेगा इंडिया तो कैसे बढ़ेगा इंडिया कि अगर्फनाद आपके सामने बच्चे जाड़ू लगा रहे हैं क्या क्या आप तो अभी नहीं लगा रहे है आज नहीं लगा तो किया सही है कि जलत जलत और गाड़िया मलब कक्चा में रकी हुई है कि उनकाप इनदल रहे हैं गारी डाटने की बश्ता अजो बैटने कि नहीं थे अभी सब्सक्राइब नहीं तो प्राथना अनिवार नहीं है अगर नहीं है तो आज हो या प्राथना कितना टाइम है तो ग्यारा बज़े रहें सब्सक्राइब कितने सेल भी है आपके साथ हजार आपको सरकार किसलिए दे रही है और अपने दाइत को यह आपने किया नप्रात में हुई बच्चों से सफाई इस बताए इस सर बच्चों से सफाई कभी कभी यह करा लेते हैं जैसे वह हो गया नहीं तो अब हमी करना ही तो पड़ता है अब सब लेट हो गया इसलिए नहीं किस करण लेट हो गया आप मैं मिसेज की तबियत खराबते सर्थ दबा कराने लगा उनको पहुंचा इस पूरे मावले में छात्रों का कहना है कि रोजाना स्कूल में खुद जारू लगाते हैं तो वहीं स्कूल के सिच्चक का कहना है कि सफाई करमी की वबस्था नहीं होने पर कभी चात्र तो कभी सिच्चक स्वयम जारू लगाते हैं वहीं अन्य विश्यों पर जैसे क्लास में बाइग रखना विद्याले समय पर नहीं आना और स्कूल में प्रार्थना का ना होना मामले पर चीचर ने चुपी सात्ली है झाल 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 झाल